Hello friends, welcome back to the channel. So friends, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे how to prepare GA for SBI clerk mains. तो आप सभी को जैसा कि पता है कि आपका जो है SBI Clerk pre का रिजल्ट जो है वो कुछ दिनों में आपको देखने को मिलेगा और आपका SBI Clerk mains का जो एग्ज़ाम की एक्सपेक्टेड डेट है वो ला फेब के लास्ट तक आपका जो है वो मेंस हो जाएगा, ऐसा एक्सपेक्टेड है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपको जो है जीए कैसे प्रिपेयर करनी है, कितने महीने की आपको जो है वो जीके प्रिपेयर करनी है, ठीक है। तो वीडियो में लास्ट तक मेरे साथ जरूर बने रहना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और फ्रेंड्स telegram Channel भी आप ज्वाइन कर सकते हो। बैंकर एंड Mentor के नाम से मेरा telegram Channel है जिसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा। वहाँ पे भी मैंने अभी जो है वो क्विजेज डालना शुरू किया है। अगर आपको वो क्विजेज अच्छी लगती हैं तो आप उनको अटैम्प्ट करके मुझे बताएं, तो फिर मैं डेली बेसिस पे जो है वो quizzes the Hindu current affair के डालना शुरू कर दूंगा। उससे भी आपकी जो है जीए की प्रिपरेशन में आपको बहुत हेल्प होगी। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम है Ramdev, currently working as an associate in State Bank of India. तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता ही है कि जीए जो है वो एक गेम चेंजर की तरह काम करती है। जीए की जो है बहुत इम्पोर्टेंस है, आ, आप किसी भी एग्ज़ाम में देख सकते हो। और अगर आप बात करो SBI Clerk mains में, sbi एक ऐसा एग्ज़ाम है जिसमें आपकी जो है वो सेक्शनल कट ऑफ नहीं है, मतलब आपको किसी भी सेक्शन में मिनिमम कट ऑफ मार्क्स लेने की ज़रूरत नहीं है। तो मतलब अगर आपके कोई भी सेक्शन अच्छे हैं तो आप उन सेक्शन में बेहतर अटेम्प्टेशन करके आप जो है अपने मेंस को क्वालिफाई कर सकते हो, ठीक है। तो ज़्यादा बात नहीं करें क्योंकि इस बारे में मैंने पहले भी वीडियोस बनाई हुई है, तो आप उनको भी जाके चेक कर सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे कि आपको जो है वो जीए को कैसे प्रिपेयर करना है। सबसे पहला क्वेश्चन, तो जीए को आपको जो है डेली बेसिस पे आपको डेली करंट अफेयर्स ज़रूर पढ़नी है। कम से कम दो साइट से आपको जो है डेली करंट अफेयर्स पढ़नी है। जिन भी साइट्स को आप फॉलो करते हो आपको कम से कम दो साइट से पढ़ना है। और डेली के डेली अगर जैसे कि आप आज क्विजेस, आज आप जो है वो करंट अफेयर पढ़ रहे हो तो नेक्स्ट डे आपको जाके जो है उनकी क्विजेस अटेम्प्ट करनी है। तो इससे क्या होगा, इससे आपकी जो है डे बाय डे आपकी जो है वो रिवीजन होती रहेगी। तो आपको कम से कम दो साइट से आपको जो है वो पढ़ना है। दूसरी बात, आपको कहीं से भी telegram Channel से या फिर कहीं भी आपको किसी भी साइट से जहाँ से भी आपको करंट अफेयर की जो है वो क्विजेस मिले उसको आपको जो है वो ज़रूर अटेम्प्ट करना है, ठीक है। उससे क्या होगा, आपकी जो है जीए की प्रिपरेशन ब्रॉड हो जाएगी। मतलब इससे आपका जो है आपकी आ, मैं बोलूँ तो प्रिपरेशन जो है वो अच्छी होगी। मतलब एक तरह से क्या होगा कि आप क्विजेस अटेम्प्ट करोगे तो आप उसमें से बहुत कुछ जो है वो रिटेन कर पाओगे, ठीक है। और अब रही बात आपकी जो है स्टैटिक वाले पोर्शन की। स्टैटिक वाला पोर्शन अगर मैं बात करूँ तो स्टैटिक अवेयरनेस की, तो स्टैटिक अवेयरनेस बेसिकली जो एग्जाम में पूछी जाती है वो आपकी जो करंट इवेंट्स चल रहे हैं उनसे रिलेटेड ही आपकी जो है वो स्टैटिक अवेयरनेस भी पूछी जाती है। जैसे कि अभी हम बात करें राम मंदिर की बात करें तो आपसे हो सकता है कि यूपी के बारे में पूछा जा सकता है। अभी जैसे कि आपके भारत रत्न और आपके पद्म अवार्ड जो हैं उनकी लिस्ट भी जो है वो जारी हो चुकी है, तो उनके बारे में आपसे ज़रूर पूछा जाएगा। और हो सकता है किस स्टेट से जो वो बिलोंग करते हैं वहाँ का आपसे स्टैटिक पूछा जाएगा। तो आपको करंट इवेंट से रिलेट करके ही अपनी स्टैटिक अवेयरनेस को जो है वो प्रिपेयर करना है। उसके बाद बात करते हैं banking अवेयरनेस की। banking अवेयरनेस की आ, मैं बात करूँ तो जैसे कि आ, मैं आपको जैसे एक साइट बता देता हूँ, अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन ने जो है अपना S B I clerk mains G A का जो है वो कैप्सूल उन्होंने आउट कर दिया है, तो आप उसको भी जाके पढ़ सकते हो और वहाँ पे जो आपकी banking अवेयरनेस है स्टैटिक उसको आप जो है वो कवर कर सकते हो, क्योंकि banking जो अवेयरनेस है स्टैटिक वाली वो तो चेंज नहीं होने वाली, ठीक है, तो आप उसको जो है वो कवर कर सकते हो। और रही बात आपकी banking में भी करंट अफेयर्स की, वो आपकी जो है करंट इवेंट्स जो हैं वो वहीं पे आपकी banking अवेयरनेस में कवर हो जाएगी, ठीक है। तो ये आपका जो है वो जीए को प्रिपेयर करने का एक अच्छा तरीका है। मैंने भी जो है इस तरह से ही जो है वो प्रिपेयर किया था। मैंने भी जो है वो दो तीन साइट से पढ़ा था, कम से कम दो साइट तो आप मान के चलिए, दो साइट्स आपको पढ़नी ही है, डेली क्विजेस अटेम्प्ट करनी है और ऐसे ही आपको जो है स्टैटिक अवेयरनेस आपको करंट इवेंट से रिलेट करके ही आपकी जो है वो स्टैटिक अवेयरनेस पढ़नी है। दूसरा क्वेश्चन, मोस्ट आस्क्ड क्वेश्चन जो है वो है कि आपको जीए कितने महीने की पढ़नी है। तो मैं बात करूँ जीए आपको जो है वो कम से कम तीन से चार महीने की जो है जीए आपको बहुत अच्छी तरह से प्रिपेयर कर लेनी है। आपको उसकी जो है मल्टीपल टाइम्स जो है आपको उसकी रिवीजन करनी है ताकि आप उसको अच्छी तरह से रिटेन कर पाओ, ठीक है। अगर आपके पास सफिशिएंट टाइम है तो आप जो है वो छः महीने तक भी जा सकते हो, मतलब लास्ट के जो फिफ्थ और सिक्स महीना है उसको भी आप पढ़ सकते हो। पर पहले चार महीने की आपकी जो है तीन से चार महीने की जीए आपकी जो है वो बहुत अच्छी तरह से आपको जो है वो प्रिपेयर होनी चाहिए, आपकी रिवीजन होनी चाहिए। तो इतने महीने की जो है आपको जीए की प्रिपरेशन करनी है, ठीक है। और जैसे कि मैंने बताया डेली क्विजेस आपको ज़रूर अटैम्प्ट करनी है, जहाँ से भी आपको जो है क्विजेस मिलें वहाँ से आपको जो है उसको अटैम्प्ट करना है, ठीक है। और बस आज की वीडियो में इतना ही। आ, और telegram Channel पे जाके फ्रेंड्स आप ज़रूर क्विज़ को जाके एक बार ज़रूर चेक करें, आपको जैसी भी लगती है मुझे उसका रिव्यू आपको ज़रूर देना है। telegram Channel पे ही आप रिव्यू दे देना, तो उस हिसाब से फिर मैं नेक्स्ट जो है अपनी क्विजेस फिर वहाँ पे डालूँगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, और लोगों के साथ भी इसको शेयर करें, और फिर भी कोई दिक्कत, कोई डाउट, कोई परेशानी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching. Subscribe the channel for more updates. Have a nice day.